आज बनाएँगे हम गुली का हलवा और सिंगाड़े का मतलब सिंगाड़ा या गुली बोलें, और आलू की चाट बनाएँगे। तो आलू को पहले उबालने रख देंगे और जो सिंगाड़े का आटा है उसको हम भूनेंगे। तो दो चम्मच घी डाल दिया है और इसमें डाल रही हूँ मैं डेढ़ कटोरी जितना आटा। तो आप जितना भी लें उस हिसाब से हम पानी डालेंगे। तो इसे हमें मीडियम फ्लेम पे भूनना है, एकदम मीडियम लो फ्लेम पे। आप ध्यान रखें, नहीं तो ये जल्दी से जलना शुरू कर देता है। आप हाई फ्लेम पे इसे बिल्कुल भी ना भूनें, अच्छे से धीरे से इसे गैस को कम करते हुए अच्छे से भूनें। मेरी मम्मी इसी तरह से इसे बनाती थी और मतलब उन्हीं से सीखी है हमने ये रेसिपी। इसे मतलब बिल्कुल बनाने का उनका तरीका एकदम अलग और बहुत ही टेस्टी लगता था। शिवरात्रि के दिन का इंतज़ार करते थे हम ये हलवा और आलू की चाट मतलब काफ़ी क्वांटिटी में बनाई जाती थी हमारे घर में। तो बस इसको हम मीडियम फ्लेम पर अच्छे से सेक लेंगे। हल्का हल्का कलर देखिए चेंज हो गया है। और गैस बंद करने के बाद अगर आप इसी में छोड़ रहे हैं तो थोड़ी देर चलाते रहें, नहीं तो कढ़ाई में वो इतनी हीट होती है कि जल जाएगा उसमें, या फिर आप अलग प्लेट में निकाल के ठंडा कर लें। तो मैंने उसी में छोड़ा है, काफ़ी देर में चलाती रही थी। अब हम मैं गुड़ से बना रही हूँ इसे, तो आप चीनी से भी बना सकते हैं, आप गुड़ से भी बना सकते हैं। तो जितना आपने आटा लिया है उतना ही आप इसमें गुड़ डाल लें। तो करीब डेढ़ कटोरी आटा है तो डेढ़ कटोरी जितना आप गुड़ डाल लें, या फिर आधा चीनी आधा गुड़ डाल लें, ऐसे डाल लें। आटा जो ठंडा हो गया है उसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। और डेढ़ कटोरी आटा था तो मैंने डाला है इसमें करीब तीन कटोरी पानी। तो दो कटोरी पानी मैं अभी डाल रही हूँ और एक कटोरी पानी मैं साइड में रख लूँगी भर के, और इसे मिक्स कर लेंगे। इसमें लम्स बिल्कुल नहीं पड़ेंगे क्योंकि हम ठंडे में कर रहे हैं। और अगर हम ऊपर ही पानी डालते हैं ना गरम में तो ज़्यादा लम्स बन जाते हैं और फिर काफ़ी देर लगती है उन्हें निकालने में। तो अच्छा सा मिक्स हो गया है एकदम। इलायची भी कूट के रखी हुई है। और बस अब गैस ऑन करेंगे और कढ़ाई में इसे डाल देंगे। ऊपर से थोड़ा सा पानी उसमें डालेंगे और जो कटोरी में भर के रखा था वो सारा पानी डाल देंगे। और इसे मीडियम फ्लेम पर ही हम चलाते रहेंगे। और थोड़ी देर चलाने के बाद ये धीरे धीरे गाढ़ा हो जाएगा।
गाढ़ा होगा तो बस पकना स्टार्ट हो जाता है। अच्छे से ऐसे ही चलाते रहें आप। बिल्कुल भी हाई फ्लेम ना करें, मीडियम फ्लेम पर ही इसे। अब इसमें ऐड कर, पहले ही मुझे ऐड कर देना था गुड़ या चीनी जो भी डाल रहे हैं आप। तो जितना हमने आटा लिया था उतना ही हम चीनी या गुड़ डालेंगे। चीनी हल्का सा भारी होता है तो मतलब आप उसे थोड़ा सा कम डाल सकते हैं। गुड़ डेढ़ कटोरी जितना डल जाएगा। और बस इसे मिक्स कर लेंगे। इसमें डाल देंगे इलायची पाउडर। आप इसमें ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं, लेकिन मेरे यहाँ तो सिंपल ही बनता था ये हलवा। और अच्छे से भुन गया है, अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें इलायची पाउडर और घी डाल लेंगे। तो दो तीन चम्मच ऊपर से घी डाल दें और बस इसे अच्छे से और भून लें। एक थाली में घी लगा के रख लें, जिसमें हम इसे निकालेंगे। किसी भी बर्तन में, प्लेट में, थाली में लगा लें। और अब इलायची पाउडर ये अच्छे से मिक्स कर लें और हलवा भी एकदम तैयार हो गया है। अब इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। तो बस ध्यान रखें, अच्छा पकना चाहिए, कच्चा नहीं रहना चाहिए। और अगर थोड़ा सा और पतला रखना चाहते हैं आप तो इसमें और थोड़ा पानी डाल सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि मैंने जो प्लेट में इसको सेट किया या पीसेस काटे तो आप पीसेस से बनाएं और आप थोड़ा पतला करके और इसको वैसे ही खा सकते हैं। थोड़े से बादाम या कुछ ऊपर से आपको डालना है तो वो रख लीजिए, चार पाँच आठ दस बादाम, या फिर इसमें बीच में भी डाल सकते हैं, तो मैंने नहीं डाले हैं। आप कुछ थोड़े से घी में सेक कर भी इसमें डाल सकते हैं। बस इसे प्लेट में निकाल लेंगे एक में। अच्छा सा पक गया आप तो थोड़ा सा है ना टाइम लगता है इसे भूनने में। आप चाहें तो इसका जो आटा है उसे आप भून के रख सकते हैं एक दिन पहले, और फिर जब बनाना हो या आप उसे भून के स्टोर कर सकते हैं। मैंने हलवा को सेट कर दिया है। थोड़ा सा हलवे के ऊपर ना घी डाल के चम्मच से अच्छे से सेट कर दें, चम्मच से कटोरी से उसको चिकना कर दें। और फिर थोड़े से बादाम मैंने ऐसे ही घिस दिए हैं इस पर और उसको थोड़ा सा सेट कर दें।
तो बस हलवा तैयार हो गया है और आलू हमारे बॉईल हो गए हैं। तो बस आलू की चाट बना लेंगे फटाफट से। बस उसमें जो व्रत का नमक होता है वो डालेंगे और डालेंगे हम काली मिर्च। तो मेरी बेटी को लग रहा था कि मैं कट करूँगी मम्मा तो वो आ गई इसे कट करने के लिए। तो बस उसने कट किया। पता नहीं किस तरह बोले इस चाकू से नहीं, इससे करना है मुझे। और पीसेस कर लें आप अपने हिसाब से, जैसे भी छोटे बड़े जैसे करने हैं आपको। और बहुत टेस्टी लगता है। और साथ में क्या है, तीखा मतलब चाट बनाते हैं तो तीखा और थोड़ा सा मीठा तो ये मतलब ये कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा लगता है। शिवरात्रि का हम वेट करते रहते थे कि शिवरात्रि कब आएगी और कब हमें वो हलवा और चाट मतलब मिलेगी खाने को। और मेरी मम्मी इसे मतलब इसी तरीके से बनाती थी, उन्होंने हमें ये रेसिपी सिखाई है और बहुत टेस्टी बनता है तो एक बार ज़रूर ट्राई करें। बस अब सारे पीसेस इसी तरह से आप निकाल के किसी डब्बे में डाल के रख सकते हैं, जब खाने हो तब निकाल लें आप। और बस ये हलवा तैयार है हमारा। आलू की चाट बनाने के लिए भी हम दही को अच्छे से फेंट लेंगे और आलूओं को काट लेंगे। तो ये हो गया हलवा तैयार। एक बार वैसे भी ट्राई कीजिए आप, इसे बहुत टेस्टी बनता है। और मुझे तो इसे खाने का बीच में भी मन करता है, लेकिन मैं कभी बना नहीं पाती इसे कि शिवरात्रि आती है तभी बनता है बस। तो दही काफ़ी सारी जमी हुई थी घर में, मैं एक दो दिन थी नहीं। और बस ये ताज़ा वाली मैंने ले ली है, एकदम ताज़ा दही लें, खट्टी ना हो ज़्यादा। और बस इसे फेंट लें, आलूओं को पीसेस में कट कर लें। बस आप फोड़ फोड़ भी सकते हैं हाथ से चाहें तो, लेकिन पीसेस में ही कट करके मैं इसकी चाट बनाती हूँ। इसमें काली मिर्च और व्रत वाला नमक डाल लेंगे, सिंपल रहता है। और बस भुना जीरा डालेंगे और तैयार हो जाएगी। तो बस काली मिर्च मैंने डालनी है, थोड़ा सा डाल देंगे इसमें भुना हुआ जीरा और डाल देंगे व्रत का नमक, थोड़ा सा काला नमक ऐड कर सकते हैं, ऊपर से दही डाल देंगे और ये तैयार है आलू की चाट। तो आप अपने हिसाब से इसमें थोड़ी सी स्पाइसी अगर जैसे हरी मिर्च व्रत में खाते हैं तो डाल सकते हैं, या आप हरा धनिया खाते हैं तो डाल सकते हैं, आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा जिससे आने वाली रेसिपी आपको मेरी मिल सके। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी में, तब तक के लिए बाय, thank you.